देश की राजनीति में इन दिनों चंद्रबाबू नायडू का नाम खूब चर्चा में है। आज प्रधानमंत्री मोदी तीसरी बार शपथ लेंगे। वहीं मोदी सरकार के तीसरे कार्यकाल में इनकी अहम भूमिका रहने वाली है। लेकिन चुनाव परिणाम आने के बाद से ही बीते पाँच दिनों में इनकी संपत्ति में काफ़ी उछाल हुआ है। नमस्कार, आप देख रहे हैं Punjab Kesari dot com. मैं सत्येंद्र शर्मा। चंद्रबाबू नायडू परिवार की संपत्ति पिछले पाँच दिनों में 870 करोड़ रुपए बढ़ी है। हेरिटेज फूड्स के शेयरों में इस दौरान पचपन फीसदी का उछाल आने से ऐसा हुआ है। नायडू फैमिली इस कंपनी में प्रमोटर है। हाल ही में हुए आंध्र प्रदेश विधानसभा और लोकसभा चुनाव में टीडीपी प्रमुख चंद्रबाबू नायडू का शानदार प्रदर्शन रहा है। इसने हेरिटेज फूड्स के शेयरों को नई ऊंचाई पर पहुंचा दिया है। हेरिटेज फूड्स दूध और दूध से बने उत्पाद बेचती है। इनमें दही, घी, पनीर, फ्लेवर्ड मिल्क और इम्यूनिटी मिल्क समेत अन्य प्रोडक्ट शामिल हैं। देश के ग्यारह राज्यों में पंद्रह लाख से ज़्यादा परिवार कंपनी के डेयरी प्रोडक्टों का इस्तेमाल करते हैं। पिछले पाँच सत्रों में हेरिटेज फूड्स के शेयरों में पचपन फीसदी की शानदार बढ़त दर्ज की गई है। कंपनी का शेयर तीन जून को चार सौ चौबीस रुपये पर ट्रेंड कर रहा था। यह एग्जिट पोल में नायडू की तेलुगु देशम पार्टी की संभावित जीत के बाद से बढ़कर शुक्रवार को छह सौ इकसठ दशमलव दो पाँच रुपये के ऑल टाइम हार्ड पर बंद हुआ। चंद्रबाबू नायडू परिवार के सदस्यों की नेटवर्थ इस तेजी के दौर में काफ़ी बढ़ गई है। चुनाव परिणामों के नायडू के पक्ष में आने के चलते हेरिटेज फूड्स का बाजार पंजीकरण इस सप्ताह चौबीस सौ करोड़ रुपए से अधिक बढ़ा है। कंपनी का बाजार पूंजीकरण जून को छह हजार एक सौ छत्तीस करोड़ रुपए हो गया। यह एक सप्ताह पहले सैंतीस सौ करोड़ रुपए था। stock exchange के डेटा के अनुसार नायडू परिवार की कंपनी में पैंतीस दशमलव सात फीसदी हिस्सेदारी है। चंद्रबाबू नायडू की पत्नी भुवनेश्वरी के पास कंपनी में चौबीस दशमलव तीन चार फीसदी हिस्सेदारी है, जबकि बेटे लोकेश और बहू ब्राह्मणी के पास दस दशमलव आठ दो फीसदी और जीरो दशमलव चार छः फीसदी हिस्सेदारी है। नायडू के पोते देवांश के पास इसमें जीरो दशमलव जीरो छः फीसदी हिस्सेदारी है। सामूहिक रूप से परिवार की नेटवर्थ एक सप्ताह पहले के तेरह सौ उन्नीस करोड़ रुपए से बढ़कर दो हज़ार एक सौ नब्बे करोड़ रुपए हो गई है, यानी परिवार की दौलत में आठ सौ सत्तर करोड़ रुपए का इजाफा हुआ। सात जून को हेरिटेज फूड्स के शेयर एनएसई पर दस फीसदी बढ़कर छः सौ इकसठ दशमलव दो पाँच रुपये पर बंद हुआ। आपको बता दें कि आंध्र प्रदेश में एक बार फिर चंद्रबाबू नायडू की सरकार बनने जा रही है। बारह जून को वो मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे, लेकिन इस बार देश की राजनीति में भी इनका अहम रोल होने वाला है। NDA की सरकार में रहते हुए आंध्र प्रदेश को विशेष राज्य का दर्जा दिलाना इनका प्रमुख उद्देश्य होने वाला है। लेकिन जिस तरह से बीते पाँच दिनों में इनके शेयरों में उछाल आया है और अचानक संपत्ति बढ़ी है, तो कहीं ना कहीं सरकार बनने के बाद से नायडू परिवार के लिए एक बड़ा तोहफे के रूप में देखा जा रहा है। इस पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। तमाम खबरों के लिए जुड़े रहें हमारे साथ और देखते रहें Punjab Kesari dot com. धन्यवाद।